उत्तर प्रदेश में किशोर बहनों की गोलीबारी, मैदानों में मिली निकायों। दो बहनों में सत्रह और तेरह आज सुबह उत्तर प्रदेश के इटावा में हत्या हुई थी। दोनों लड़कियों को गोली मार दी गई। पुलिस ने कहा, मौके पर गोलियां और चप्पल पाए गए। लड़कियां शाम को शौचालय का इस्तेमाल करने गई थीं और जब वे कुछ समय के लिए वापस नहीं आए तो परिवार ने सोचा कि वे गांव में एक शादी में भाग लेने गए थे। अगली सुबह वे अपने गांव से सिर्फ 500 मीटर तक मृत पाए गए थे। जब केला माओ में ग्रामीणों ने खेतों में जा रहे थे तो उन्होंने अपने शरीर पर ठोकर खाई। उन्होंने तुरंत माता-पिता को सूचित किया और पुलिस को बुलाया। लड़कियों के पिता ने बताया, जब हम सुबह में एक कॉल को उनके हत्या के बारे में सूचित किया गया था। हम किसी के साथ दुश्मनी नहीं करते थे। मुझे नहीं पता कि मेरी बेटियों को क्यों मार दिया जाएगा। उनके शरीर को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है और जांच शुरू हो गई है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अशोक त्रिपाठी ने कहा, जब ग्रामीणों ने जान लेने की मांग की कि क्या उन्हें मारने से पहले बलात्कार किया गया, पुलिस ने कहा कि वे पोस्टमार्टम रिपोर्ट की प्रतीक्षा कर रहे हैं। इटावा के विधायक सरिता भादरिया ने निष्पक्ष जांच के परिवार को आश्वस्त किया और कहा कि आरोपी को जल्द ही गिरफ्तार किया जाएगा। उन्होंने कहा, यह एक गंभीर मामला है, मैं उनके साथ न्याय के लिए लड़ाई में हूं, अभियुक्तों को दंडित किया जाएगा। बस कल शाम इटावा से लगभग 100 किलोमीटर दूर एटा में अपने माता-पिता के साथ शादी करने वाली एक आठ वर्षीय लड़की को बलात्कार और गला दिया गया। गांव के एक नशे में हुए किशोर बच्चे के शरीर के बगल में झूठ बोल गए थे।
To keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt?